नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ इश्तियाक अहमद और आप देख रहे हैं Aaryaa News. स्वागत है आपका महारो राजस्थान में। रुख करेंगे राजस्थान की तमाम खबरों की तरफ। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने राज्य के बीजेपी सांसदों पर स्थानीय समस्याएँ नहीं उठाने का आरोप लगाते हुए सोमवार को कहा कि जनता अब इन सांसदों को चुनकर पश्चाताप करवाएगी। और गहलोत ने यहां संवाददाताओं से कहा कि इन सांसदों को राज्य की समस्याओं को केंद्रीय स्तर पर उठाना चाहिए। और उन्होंने ये भी कहा कि आप कम से कम राजस्थान की पानी, बिजली या कोयले की जो समस्या है उसे तो उठाओ, और कोई उठा ही नहीं रहा है। और उन मांगों को राजस्थान के 25 सांसदों को जिताकर जनता आज पश्चाताप कर रही है और इनको आगामी चुनाव में सबक सिखाएगी। और वहीं आपको बता दें कि राजस्थान में लोकसभा की 25 सीटें हैं, जिनमें से 24 बीजेपी के हिस्से में, जबकि एक राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी का है। और गहलोत ने बीजेपी पर निशाना साधते हुए कहा कि इनको भ्रम नहीं होना चाहिए कि 5 में से 4 राज्यों में चुनाव जीत गए तो सब कुछ इनको मिल गया है। और वह लोकतंत्र में कब जनता का मिजाज बदल जाए मालूम नहीं पड़ता। और उन्होंने कहा कि हमने अनुभव से देखा है और देश में परमाणु परीक्षण करवाने वाली 1971 में बांग्लादेश को आज़ाद करवाकर पाकिस्तान के दो टुकड़े करने वाली इंदिरा गांधी जैसी नेता चुनाव हार सकती है, तो ये चीज़ ही क्या है। और वहीं सीएम अशोक गहलोत ने कहा कि देश में महँगाई बहुत भयंकर है, बेरोजगारी को लेकर देश के नौजवानों में हाहाकार मचा हुआ, जबकि ये लोग हिंदुत्व और राष्ट्रवादी की बात करके लोगों को भरमा रहे हैं और इनकी बातों में दम नहीं है। और वहीं पेट्रोल डीजल के दाम फिर बढ़ने के सवाल पर उन्होंने कहा कि आप देख रहे हैं कि दाम बढ़ने लग गए हैं और जनता इन बातों को समझती है और इनकी कथनी और करनी में कितना बड़ा अंतर है और समय आने पर इनको झटका भी जनता ही देगी और ये समझ नहीं पाएंगे कि ये हुआ क्या है। जयपुर के जोबनेर में एग्री एक्सपो 22 की स्मारिका का मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने विमोचन किया और इस दौरान उन्होंने कहा कि कृषि अपने आप में प्राथमिकता है और आज किसानों के बदौलत देश आत्मनिर्भर भी है और एक्सपोर्ट भी करता है। और इस दौरान सीएम अशोक गहलोत ने कहा कि प्रदेश में अकाल और सूखा पड़ता रहता है, इसलिए कृषि हमारी प्राथमिकता हो, यही कोशिश होनी चाहिए। और वहीं 20 साल पहले मैंने नारा दिया था कि खेत का पानी खेत में और घर का पानी घर में, हर नागरिक का कर्तव्य होना चाहिए कि वो पानी बचाए। और मैं समझता हूं कि अभी कृषि का अलग बजट पेश किया गया है और हमने किसानों के लिए अलग छूट भी दी और उनके कर्ज भी माफ़ किए और 20 लाख किसानों को फायदा मिला और किसानों के बिल कम भी हो गए। और वहीं करीब 5.5 लाख किसानों का बिजली बिल भी नहीं आ रहा है, क्योंकि हमने 1000 रुपये प्रति महीना उनको अनुदान दिया। और उन्होंने कहा कि विपक्षी नेताओं को भी मैंने कहा है कि खाली आप वक्तव्य देते हो, सरकार पर रोज रोज आरोप लगाते हो और इसकी बजाय कम से कम आप हमारे साथ चलो और प्रधानमंत्री महोदय से मिलते हैं और हमारी ईआरसीपी योजना से पूरे राजस्थान के लिए 13 जिलों की सिंचाई भी होगी और पीने का पानी भी आएगा। और वहीं ईआरसीपी को पूरा करने के लिए राष्ट्रीय योजना घोषित करवाओ। और वहीं विपक्ष पर निशाना साधते हुए सीएम ने कहा कि इनको अगले चुनाव में जनता सबक सिखाएगी और इनको भ्रम नहीं होना चाहिए कि पाँच राज्यों में चार में से चुनाव जीत गए तो सब कुछ इनको मिल गया। और वहीं डेमोक्रेसी के अंदर कब जनता का मिजाज बदल जाए ये नहीं पड़ मालूम होता और ये हमने अनुभव से देखा है। और आज महँगाई बहुत भयंकर है और बेरोजगारी से देश के नौजवानों के अंदर हाहाकार मचा हुआ और बीजेपी खाली ये हिंदुत्व की और राष्ट्रवादी की बात करके लोगों को भरमा रही है और इनके बातों में दम नहीं है। और वहीं मुख्यमंत्री ने पेट्रोल डीजल के दाम बढ़ने का कहा कि चुनाव के समय इन्होंने दाम नहीं बढ़ाए और अब चुनाव खत्म होते ही दाम बढ़ने लगे और जनता इन बातों को समझती है और इनकी कथनी और करनी में कितना बड़ा अंतर है। समय आने पर जनता इनको झटका देगी और ये समझ नहीं पाएंगे कि क्या हो गया। और वहीं पेट्रोल डीजल के दामों में लगातार बढ़ोतरी हो रही है। और वहीं राजस्थान चुनाव में जीत हासिल करना और सत्ता को साधने की तैयारियां राजनीतिक दलों ने शुरू कर दी और बीजेपी राजस्थान मिशन 2023 का आगाज भी कर चुकी है, लेकिन मुख्यमंत्री पद के दावेदारों के बीच चल रही अंदरूनी कलह गहराती जा रही। और वहीं पूर्व मुख्यमंत्री Vasundhara Raje मुख्यमंत्री चेहरा बनने के लिए पीएम से लेकर केंद्रीय नेताओं से मुलाकात कर रही है। और वहीं Vasundhara Raje राजस्थान में वापसी के लिए ताकत लगा रही और वहीं उनके प्रतिद्वंदी बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष ने सोमवार को आबू रोड से संगठनात्मक दौरे की शुरुआत की और उन्होंने मारवाड़ में देव दर्शन के बहाने रोड शो का आगाज भी किया। और वहीं आगाज कर अपनी जमीन मजबूत करने की कोशिश तेज कर दी। और राजस्थान में अगले विधानसभा चुनाव को लेकर बीजेपी का मिशन 2023 शुरू हो चुका है। और बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर सतीश पूनिया ने सोमवार से सिरोही जिले से दौरे की शुरुआत की और सुबह उनके गुजरात दौरे से आबू रोड पहुंचने के बाद रोड शो का आयोजन भी किया गया। और इसके साथ ही आबू और रेवदर क्षेत्रों के कार्यकर्ता सम्मेलनों में शिरकत की और जालौर में रोड शो का आयोजन किया जाएगा। और वहीं आपको बता दें कि Vasundhara Raje और पूनिया के दौरे के दौरान देव दर्शनों के कार्यक्रम भी प्रमुखता से शामिल किए गए हैं। और उन्होंने सिरोही जिले में देव दर्शन किए और शाम को वो जालौर के लिए रवाना भी हो गए। और वहीं पूनिया मंगलवार को जालौर में पीरजी गंगानाथ महाराज के दर्शन करेंगे। और वहीं आपको बता दें कि संघ कार्यालय भी पहुंचे और सुबह नौ बजे बीजेपी जिला कार्यालय का अवलोकन भी किया गया और उसके बाद रोड शो के माध्यम से वो जालोर के सायला पहुंचकर कार्यकर्ता सम्मेलन को संबोधित भी किया। उसके बाद आपको बता दें कि भीनमाल में कार्यकर्ता सम्मेलन को संबोधित किया गया। इसके साथ ही भीनमाल में सोशल मीडिया और आईटी टीम के साथ संवाद भी करेंगे और उसके बाद वो रानीवाड़ा और सांचौर में कार्यकर्ता सम्मेलन को संबोधित भी करेंगे।
और वहीं राजस्थान में पंद्रहवीं विधानसभा का सातवां सत्र सोमवार को अनिश्चितकालीन के लिए स्थगित हो गया और विधानसभा में लंबे समय बाद किसी वार्षिक प्रतिवेदन पर चर्चा हुई और इस दौरान विधानसभा अध्यक्ष डॉक्टर सीपी जोशी ने विधानसभा के बजट सत्र में सदन के लिए गए किए गए महत्वपूर्ण कार्यों का विवरण सदन में प्रस्तुत किया और डॉक्टर जोशी ने कहा कि पंद्रहवीं राजस्थान विधानसभा का सातवां सत्र 9 फरवरी 2022 से शुरू हुआ था, जो 28 मार्च 2022 को अनिश्चित काल के लिए स्थगित हो रहा है। और इस सत्र में कुल 25 बैठकें हुई और इस काल में लगभग 171 घंटे 19 मिनट विधानसभा की कार्रवाई चली। और स्पीकर ने कहा कि विधानसभा के सत्र में कुल 8,336 प्रश्न प्राप्त हुए, जिनमें से तीन हज़ार सात सौ पिचासी तारांकित और चार हज़ार पाँच सौ सैंतालीस अंतरांकित प्रश्न थे। और इस काल में कुल 460 तारांकित प्रश्न सूचीबद्ध हुए, जिनमें से 333 प्रश्न मौखिक रूप से पूछे गए और उनके उत्तर भी दिए गए। और इसी तरह चार सौ अट्ठानवे अतारांकित प्रश्न सूचीबद्ध हुए और इस सत्र में सात बार सूचीबद्ध समस्त तारांकित प्रश्नों को सदन में पुकारा गया और सदन में तीन याचिकाएं सदस्यों द्वारा उपस्थापित की गई और सत्र में विभिन्न समितियों के कुल बयालीस प्रतिवेदन सदन में उपस्थापित किए गए हैं। और इस सत्र में इंदिरा गांधी नहर विभाग के वार्षिक प्रगति प्रतिवेदन पर भी विचार किया गया, जिस पर 16 सदस्यों ने भाग लिया और विधायक मंजू देवी और विधायक बाबूलाल खराड़ी को इस बार प्रदेश का सर्वश्रेष्ठ विधायक भी चुना गया और वह तीन प्राइवेट बिलों पर भी इस बार चर्चा हुई है। और वहीं राजस्थान विधानसभा के अध्यक्ष डॉक्टर सीपी जोशी ने सोमवार को बीजेपी विधायकों को निर्देश दिया कि वो बजट के दिन जमा करवाए गए आईफोन वापस लें और उपयोग करें। और वहीं अध्यक्ष ने कहा कि ये फोन विधानसभा की प्रक्रिया को कागज रहित करने के लिए दिए गए थे। और राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने विधानसभा में राजस्थान बजट पेश किया था, जिसके बाद बजट घोषणाओं की चर्चा के साथ सभी विधायकों को महंगा तोहफा दिया गया था। और वहीं आपको बता दें कि विधानसभा में कार्यवाही के दौरान आईफोन लौटाने वाले बीजेपी विधायकों को सोमवार को स्पीकर जोशी ने आईफोन वापस लेकर इस्तेमाल करने का निर्देश दिया। इसके अलावा आपको बता दें कि 23 फरवरी को बजट पेश होने के बाद अधिकतर बीजेपी विधायक ने फोन लौटा दिया था और सीपी जोशी ने विधानसभा में कहा कि सरकार हर बजट के बाद तोहफा में विधायकों को बैग देती है और इस बार आईफोन दिए थे, जिससे IT का बेहतर उपयोग करके विधायक बजट और दूसरी सामग्री को देख सके। और स्पीकर ने कहा कि इन आईफोन का उपयोग होना चाहिए और ये जरूरी भी है, तभी पैसे का सदुपयोग होगा।
वहीं धौलपुर में रिश्तेदारी में शामिल होकर आ रहे एक बाइक सवार को उसके ही सगे ताऊ और उसके लड़के ने एक के बाद एक चार गोलियाँ मार दी और गंभीर रूप से घायल युवक को पुलिस ने जिला अस्पताल में भर्ती कराया, जहाँ पर युवक के कंधे और पीठ में दो दो गोलियाँ लगी और उसकी गंभीर हालत को देखते हुए घायल को जयपुर रेफर किया गया। और राजाखेड़ा थाने के सब इंस्पेक्टर मान सिंह ने बताया कि पाँच महीने पहले 27 अक्टूबर को देवदास का पूरा गाँव में बिजली का खंभा लगाने को लेकर दो सगे भाई राजा राम और अजब सिंह में झगड़ा हो गया था, जिस झगड़े में राजा राम और उसके बेटों ने अजब सिंह के बड़े बेटे गंगाराम की लाठी और कुल्हाड़ी से पीटकर हत्या कर दी थी। और वहीं मामले में राजा राम और उसके दोनों बेटों के साथ दो महिलाओं को हत्या के मामले में जेल भी भेज दिया गया, जबकि मामले में दो लोग अभी भी फरार चल रहे थे। और वहीं सब इंस्पेक्टर ने बताया कि पाँच दिन पहले राजा राम हाईकोर्ट से जमानत पर बाहर आ गया था और घायल से लिए पर्चा बयान के आधार पर उन्होंने बताया कि पाँच महीने पहले मारे गए मृतक का छोटा भाई रामहरि अपनी रिश्तेदारी में शामिल होकर फिरोजाबाद से बाइक से गांव आ रहा था, तभी रास्ते में इको कार में घात लगाकर बैठे उसके ताऊ राजा राम और रमाकांत के साथ आधा दर्जन लोगों ने चीतापुरा बिजली घर के पास चलती बाइक पर रामहरि को एक के बाद एक चार गोलियां मार दी और कार सवार आरोपी युवक को मृत समझकर वो वहां से भाग निकले थे। अजमेर के नगरा स्थित एक दो मंजिला मकान का भारी भरकम छज्जा गिर गया और इस दौरान हुए धमाके से क्षेत्र में दहशत भी फैल गई और वहीं गनीमत ये रही कि कोई जनहानि नहीं हुई है। और छज्जा गिरने से बाथरूम और पानी की टंकी क्षतिग्रस्त हो गई और पानी में किराए पर रह रहे इंदु चौहान ने बताया कि मकान जयपुर में रहने वाले गंगा सिंह चौहान का है और रविवार की रात करीब तीन बजे अचानक जोरदार धमाका हुआ। पहले बड़ा बच्चा उठा और उसने सबको जगाया और सभी ने गेट खोलकर बाहर आने का कोशिश की, लेकिन मलबे के कारण गेट नहीं खुला और बाद में पीछे के दरवाजे से वो लोग बाहर निकले और इस दौरान धूल मिट्टी से बच्ची की तबीयत भी खराब हो गई। वहीं छज्जा गिरने से हाल में बनाए गए बाथरूम की पट्टियां टूट गई और पानी की टंकी क्षतिग्रस्त हो गई थी। और वहीं क्षेत्रवासियों ने बताया कि जब ये बालकनी बनाई थी तब भी लोगों ने विरोध जताया था, लेकिन मकान मालिक नहीं मना और ये हादसा हो गया। दिन के समय यहाँ बच्चे रहते हैं और सभी लोग आसपास ही रहते हैं। दिन के समय छज्जा गिरता तो कोई बड़ा हादसा हो सकता था।